उस वक्त हर किसी की धड़का ने थम सी गई जब कीमा रोच ने पहले ही ओवर में SSV जैसवाल की स्लेजिंग करना स्टार्ट कर दिया कप्तान रूहत सर्मा भी आग बबूला हो थे लेकिन आगे कुछ ऐसा होने वाला था कि एमपार्स तक को बीच में आना पड़ा जी हाँ दोस्तों आपको अंडिया वर्सस वेस्ट इंडीज का पहला टेस्ट तो याद ही होगा जब SSV जैसवाल को आउट करने की साजिस में कीमा रोच बार बार उनके सामने आ रहा है थे एक बार तो SSV जैसवाल रन आउट होते होते बचे जिसके बाद उन्होंने सीनियर खिलाडी कीमा रोच को मा बहन की गालिया देनी स्टार्ट कर दी जिसकी आलोच ना इंडिया से लेकर वेस्ट इंडीस तक खूब हुई बेसक यह बाद कीमा रोच को पता चली होगी इसी वज़ा से दिन की सुरुवाद होते ही कीमा रोच SSV जैसवाल को घूर कर देखने लगे उन्होंने पास आकर SSV जैसवाल को कुछ कहा जिसके बाद कप्तान रोध सर्मा भी आग बबुला हो गए बात बरता देख एमपार्स ने बीच में आकर कीमा रोच और SSV जैसवाल को समझाया